Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे Advantages of marketing research, विपणन अनुसंधान के लाभ, कि marketing research करने से क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं। तो फर्स्ट है indicating current market trend, second है pin point deficiency in marketing strategy, next आता है एक्सप्लेन कस्टमर रेजिस्टेंस, नेक्स्ट है suggest sales promotion techniques, guidance to marketing executive, selection and training of sales force, facilitate business expansion, facilitate appraisal of marketing policies, suggest marketing opportunities, facilitate inventory study, providing marketing information और लास्ट है सजेस्ट डिस्ट्रीब्यूशन चैनल। इन सभी को डिटेल में देखने से पहले कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप marketing research की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसके अंदर आप marketing research से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पर वीडियो देखेंगे और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया के लिंक्स भी अवेलेबल है, अगर आपको कोई डाउट है तो आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। अब इन सभी एडवांटेजेस को हम डिटेल में देखते हैं। तो फर्स्ट आता है कि marketing research हेल्प करता है कि कैसे हम करेंट मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है, क्या लेटेस्ट ट्रेंड है, क्या चीज़ें जो कि अभी चल रही है और मार्केट किस सिचुएशन में है, क्या चीज़ें वो फेस कर रहा है, कंज्यूमर की डिमांड को, उसके प्रेफरेंस को हम देख सकते हैं। तो रिसर्च से हम ये सारी चीज़ें जान सकते हैं कि मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है और आप उसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आता है pin point deficiency in marketing policy, कि marketing research जो होता है वो बताता है कि प्रोडक्ट प्राइसिंग, प्रमोशन, इन सब में क्या पॉलिसीज़ है जो कि आपकी सही नहीं है, गलत जा रही है, तो आपको क्या चेंज करने होंगे। हो सकता है प्रोडक्ट में कुछ डेवलपमेंट करना है, उसकी क्वालिटी अच्छी करनी है, ब्रांडिंग करनी है, पैकेजिंग करनी है, एडवर्टाइजिंग करनी है, तो वो सारी चीज़ें आपको बताता है marketing research की लोग आपके प्रोडक्ट को क्यों पसंद नहीं करते हैं। फिर नेक्स्ट आता है एक्सप्लेन कस्टमर रेजिस्टेंस, कि जो marketing research है वो यूज़फुल होता है कि आप कस्टमर्स के बारे में क्या चीज़ें उनको पर्टिकुलर प्रोडक्ट लेने से रोकती है, आप उसको जान सकते हैं। रिसर्च से पता चलता है कि आपको क्या चीज़ें सही करने की ज़रूरत है, कंज्यूमर को क्या चाहिए और आप क्या प्रोवाइड करें, दोनों के बीच में आप डिफरेंस को जान सकते हो और उनको सही प्रोडक्ट प्रोवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है suggest sales promotion techniques. Sales promotion होता है कि जो हम शॉर्ट टर्म के लिए प्रमोशन की टेक्निक्स का यूज़ करते हैं, लाइक डिस्काउंट देना, ऑफर्स देना, प्राइस कम करना या फिर कुछ भी गिफ्ट देना, तो वो सारी चीज़ें होती है सेल्स प्रमोशन की टेक्निक। तो सेल्स प्रमोशन टेक्निक सिर्फ कंज्यूमर को नहीं दी जाती है, बल्कि जो भी चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, सेल्स पर्सन होते हैं, सभी को मिलता है। तो उनको कौन सी टेक्निक का यूज़ करना है, किसके लिए, कब कौन सी टेक्निक्स ज़्यादा बेनिफिशियल होगी, तो ये भी आपको marketing research से पता चलता है।
नेक्स्ट आता है गाइडेंस टू marketing एक्सपर्ट। जो marketing research होता है वो ऑफर करता है इन्फॉर्मेशन को, गाइडेंस को, जो भी marketing एग्जीक्यूटिव रहते हैं, जो कि marketing की पॉलिसीज़ को बनाते हैं, काम करते हैं और marketing की पॉलिसीज़ को चलाते हैं। तो ये कंटिन्यूस research कंपनी फेस करती है कि मार्केट में क्या सिचुएशन है, आप उनको उसके अकॉर्डिंग गाइड करते रहे। research से आपको पता चल जाएगा कि क्या चीज़ें चेंज करने की ज़रूरत है। जो लोग marketing कर रहे हैं वो उस चीज़ को चेंज करें और जो भी इन्वायरमेंट में चल रहा है उसके साथ चले। नेक्स्ट आता है selection and training of sales force. Marketing research useful होता है कि कैसे हम स्टाफ को सिलेक्ट करना है सेल्स ऑर्गेनाइजेशन के लिए, सेल्स पर्सन के अंदर क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, कैसे उनको ट्रेनिंग देनी है, किस चीज़ की ट्रेनिंग देनी है, मतलब उनको डेमोस्ट्रेशन करना, प्रेजेंटेशन, कॉन्फिडेंस इंप्रूव करना है उनका। तो ये सारी चीज़ें हमको research के थ्रू पता चलती है कि हम जो भी हमारे सेल्स पर्सन है या एम्प्लॉयज़ हैं उनको कैसे मोटिवेट कर सकते हैं, क्या चीज़ें उनको प्रोवाइड कर सकते हैं जो कि यूज़फुल हो सकती है कंपनी के लिए। नेक्स्ट आता है फैसिलिटेट बिजनेस एक्सपांशन। जो marketing research होता है वो आपको प्रोवाइड करता है कि बिजनेस को कैसे आप बढ़ा सकते हैं, उसको ग्रो कर सकते हैं, आपकी गुडविल को मार्केट में कैसे बना सकते हैं और आपके प्रॉफिट को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, सेल्स को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो जो marketing की पॉलिसीज़ और प्रोग्राम्स किस तरीके से चलाने, मतलब आपको बिजनेस, आपकी एक ब्रांच है, आपको दूसरी खोलनी है, तीसरी खोलनी है, तो आपको कैसे ग्रोथ करनी है, कैसे उसको बड़ा करना है, वो सारी चीज़ें आपको पता चलती है research के थ्रू कि आपको पता चलेगा कि research में क्या नया एरिया है, क्या नया प्रोडक्ट आप लॉन्च कर सकते हैं, किस तरीके से आपके बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। फिर नेक्स्ट आता है facilitate appraisal of marketing policies. Research activity marketing executive को अप्रेजल प्रोवाइड करती है कि कैसे वो marketing की पॉलिसीज़ को research फाइंडिंग के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं कि किस पॉलिसीज़ पे उनको काम करना है कि जो कि ज़्यादा इफेक्टिव हो सकती है और वो अभी तक किस पॉलिसीज़ पे काम कर रहे थे। तो research उनको पूरी गाइडेंस या डायरेक्शन प्रोवाइड करता है कि काम को कैसे करना है। नेक्स्ट है suggest marketing opportunity. Marketing research suggest करता है क्या नई marketing की अपॉर्चुनिटी किस मैनर में है, क्या एग्जिस्टिंग है, क्या नए मार्केट की अपॉर्चुनिटीज़ आ रही है जिसका क्या आप एडवांटेज ले सकते हैं। मतलब आपको देखना है कि मार्केट में क्या प्रॉब्लम है, क्या नीड है, या कुछ आप यूनिक कर सकते हो, तो आपको उसका एडवांटेज लेना है, उसको ढूंढना है और कुछ इनोवेटिव करना है। नेक्स्ट है फैसिलिटीज़ इन्वेंट्री स्टडी। जो marketing research है वो यूज़फुल होता है कि कंपनी इवेल्युएट करे उनकी इन्वेंट्री की क्या पॉलिसीज़ है, कैसे वो इन्वेंट्री को मैनेज करेगी इफ़िशियंट वे में, कितना रॉ मटेरियल होना चाहिए, कितना फिनिश गुड्स होना चाहिए कंपनी के पास में। मतलब इन्वेंट्री ऐसा ना हो कि ज़्यादा प्रोडक्ट उन्होंने बना के रख लिया और मनी ब्लॉकेज हो जाए। तो कंपनी को प्रॉपर तरीके से मैनेज करना है कि आने वाले टाइम में कितनी डिमांड होने वाली है, उसके अकॉर्डिंग वो पहले से रॉ मटेरियल अवेलेबल करवाए, उतना प्रोडक्शन करके रखें। तो marketing research से आप ये सारी चीज़ें भी जान सकते हैं।
नेक्स्ट आता है प्रोवाइडिंग marketing इंफॉर्मेशन। जो marketing research होता है वो आपको बहुत सारे टाइप्स की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, क्या आपकी स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है कंपनी की, marketing एग्जीक्यूटिव की आपकी कैसी पॉलिसी चल रही है, फ्यूचर में क्या होने वाला है, फ्यूचर की फोरकास्टिंग करते हैं। marketing research आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, गाइडेंस देता है, क्या अल्टरनेटिव सॉल्यूशन हो सकते हैं किसी भी marketing प्रॉब्लम के। तो marketing research के थ्रू आप सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, क्योंकि आप पहले से ही रिसर्च कर लेते हैं कि आने वाले टाइम में क्या चीज़ें होने वाली है या क्या प्रॉब्लम से आप उसका सॉल्यूशन आप लोगों से डिफरेंट तरीके से जान सकते हैं। नेक्स्ट आता है suggest distribution channel. Marketing research use किया जाता है कि आप स्टडी करें कि इफ़ेक्टिव जो भी चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है वो कौन सा होगा, क्या नीड है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को चेंज करने की, कौन सी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम सूटेबल होगा। बहुत सारे टाइप के चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, उसमें भी zero level, one level, two level, मतलब जो आपका मैन्युफैक्चरर से कस्टमर्स तक प्रोडक्ट जाता है उसके बीच wholesaler, retailer, agents, brokers, dealers, तो ये सारे लोग होते हैं। तो आप रिसर्च के थ्रू पता करते हैं कि कितने लोगों की आपको ज़रूरत है, कितना बड़ा आपका लंबा चैनल होना चाहिए या छोटा होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा लंबा चैनल होगा तो कॉस्ट आपकी ज़्यादा हो जाती है। तो आपको marketing research के थ्रू वो आप इजीली जान सकते हैं। तो advantages of marketing research के इस वीडियो में आपने पढ़ा कि क्या क्या एडवांटेजेस होते हैं marketing research के। तो फर्स्ट आता है कि इंडिकेट करता है करेंट मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है, आपकी marketing की पॉलिसीज़ में क्या चेंजेस करने की ज़रूरत है जो कि सही नहीं थी, आपको उनको सही करना है। एक्सप्लेन करना कस्टमर के रेजिस्टेंस को, सजेस्ट करना कौन सी सेल्स प्रमोशन की टेक्निक्स को आपको यूज़ करना है, गाइडेंस देना marketing एग्जीक्यूटिव्स को, सिलेक्शन और ट्रेनिंग देना सेल्स फोर्स को, फैसिलिटेट करना बिजनेस के एक्सपेंशन को, फैसिलिटेट करना marketing की पॉलिसीज़ को, सजेस्ट करना क्या marketing की अपॉर्चुनिटीज़ है, फैसिलिटेट करना इन्वेंट्री की स्टडी को, प्रोवाइड करना marketing इन्फॉर्मेशन को और सजेस्ट करना डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और marketing research के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। Thank you.